नमस्ते यहां पर इस वीडियो में Gcam AGC 8.5 के साथ Sgcam 8.5 के कॉंपरिजन करने वाले है तो वीडियो कफी इंट्रेस्टिंग होने वाला है अन तक देखना पसंद आए तो लाइक और शेयर कर सकते हो इन चैलेंड को सब्सकाइब कर सकते हो डेस्किप्शन बॉक्स में दोनों Google कैमेरा का जो है डाउनलोड लिंक पोवाइट कर दूँगा वापर चके चेक आउट करके देखना यापर हमने Redmi Note 11 device को पर Gcam AGC 8.5 का जो लेटेस्ट अपडेट है इंस्टोल किया है यापर हमने Poco X6 device को पर Gcam 8.5 का जो लेटेस्ट अपडेट है इंस्टोल किया है दोनों Google कैमेरा के साथ जो है कुछ इससरा से इस अभी जो ऑप्शन्स बग रहा है याप पर देखना को मिल जाएगा ठेड सरी कस्टमेशन ऑप्शन्स को एट किया गया है सबसे बहले हमें यहापर वीडियो को रेकॉड करने वाले है तो हम यहापर फूल एजडी में वीडियो को रेकॉड कर सकते है तो यहापर फूल एजडी 30 पेस का ऑप्शन है फूल एजडी L60 पेस का जो ऑप्शन से देखना को मिलेगा फिलाल यहापर Redmi Note 11 device कूपर जो है वीडियो रिक्टिंग के साथ ब्लाक स्कीन शो कर रहा है बट यहापर जो कैमेरा बग रहा है यहापर काम कर जागा देख सकतो कैमेरा काम कर रहा है बट वीडियो रिक्टिंग के साथ ब्लाक स्कीन शो कर रहा है एनिवे, यहाँ पर SGCAM 8.5 के साथ जो है यहाँ पर जो वीडियो रोकटिंग का जो आप्शन से आपर काम करेगा तो कुछी सरा से आप जो है फुल एजडी 30 पेस में वीडियो को रेकॉड कर पाओगे, यह बेन 1x, 2x का अप्शन है प्लस यहाँ पर पॉस यहाँ पर वीडि अगर आपका जो डिवाइस से अगर सबोट करता है 4K वीडियो रोकटिंग तो आप जो है इस गूगल कैमरे के साथ 4K था टेप पेस में वीडियो को रेकॉड कर पाओगे, इवेन यहाँ पर 8K वीडियो रोकटिंग का जो आप्शन देखना को में लेगा है SGCAM 8.5 के साथ नाव जल्दी से कुछ फॉट कुलिक करते हैं तो यहाँ पर हम वन बाई वन फॉट कुलिक करने वाले हैं देख सकतो यहाँ पर फॉट को कुलिक करने के दरान जो कुछ इस तरह से जो है सेप आइकोन देखने को मिल जाएका और काफी फास जो है फॉट यहाँ पर सेप हो जाता है जो कि काफी बढ़िया है यह आपर धेड से ओप्शन को एड किया गया है तो जल्दी से कुछ फॉटो कुलिक करते हैं सभी फॉटो को हम जो है आपके सामने यह पर लाइब क्लिक करने वाले है यह आपर नाइट साथ मोड का जो ऑप्शन से देखने को मिलेगा प्लस यह आपर हम मल्टिपल फॉटो को यह पर क्लिक कर रहे है और भी कुछ फॉटो क्लिक करते है तो यह पर पहले जो वानेक से इसके साथ फॉटो क्लिक करते है यह पर टुएक्स ऑप्शन के साथ हम यह पर फॉटो को क्लिक कर रहे हैं काफी फास्ट यह पर फॉटो जो है यह से हो जाता है यहां चो शाचरिस पिटे कंफी बढ़िया है एक यह पर जो शाचरिसित है प्लस जो फॉटो प्रोसेसिंग है अपर डिबंर गड़ेगा कि प्लлять दिबैक्ट अ 11 device and POCO X6 के साथ भी आपर जो है शाटरी स्पिट के साथ जो डिफरेंस है यापर प्रोसेसार के रिलेटेट है और भी कुछ फोटो क्लिक करते हैं तो यहापर हम multiple photo को यहापर क्लिक करने वाले हैं देखते किसरे से यहापर जो है ओबराल जो है फोटो कॉलिटी देखने को मिलेगा और अलगलग options को यहापर एड किया गया है यहापर like mode का option है और ओटो वाइड वालेंस mode का option है एवन custom watermark का जो options से यहापर देखने को मिल जाएगा इसके सा आप छो है फोटो कॉलिक कर सकता हो फिरल था हम जो है normal जो option से इसके साथ ही है फोटो क्लिक कर रहे है तो अगे फिलल जो like mode है मोट है से हमने लре EL किया है लिपीट आ र्लाइक मोट के साथ जो किसले से यहाप फोटो कॉड़ गाल यहापर 1 यहापर फोन आप छोएल्स का option U या पर जो custom watermark का जो option से अमने enable कर दिया है even जो auto white balance mode का जो option इसे भी हमने enable कर दिया है देखते हैं उसके बाद जो है किस सबसे यह आपर photo quality देखनों को मिलेगा definitely GCam AGC के सब आप जो है काफी बढ़िया photo click कर सकतो और यह आपर social media ready photo को भी click कर सकते हो anybody फिलाल जो है photo click करते है पर SGCAM के साथ तो यह पर देखते है किस सबसे यह पर quality देखनों को मिलेगा तो यह पर हमने 1X, 2X के सथ photo click कर रहे हैं यह पर भी custom watermark, auto white balance का जो option से देखनों को मिलेगा upskilling photo का जो option से available है फिलाल हमने यह पर auto white balance का जो option से यह पर enable किया है auto white balance का साथ जो है accurate color देखनों को मिलेगा, natural color देखनों को मिलेगा यह पर multiple lens का जो option से यह पर available है SGCAM के साथ आप जो है multiple lens का साथ भी photo click कर सकते हैं तो यह पर हम अलेग-अलेग photo को यह पर click कर रहे हैं देखते किस सबसें आप जो है overall quality देखनों को मिलेगा and और भी कुछ photo click करते हैं, definitely यह पर जो shutter speed है काफी सही है, काफी fast यह पर photo click कर सकते हैं फिलाल यह पर बात कर लेते है photo sample के बारे में तो यह पर कुछ इस तरह से जो है photo quality देखनों को मिलेगा सबसे वहले यह पर video recording के बात करें तो definitely sgcam 8.5 के साथ Poco X6 device को पर video recording काम कर जाएगा यह पर full hdi event जो है 4K के साथ भी video को record कर सकते हैं यह पर video recording करने के दौरान जो है stabilization का जो option से आपर काम नहीं करते है जिस धान में देना होगा anyway अगर बात करें पर photo quality के बारे में तो दुनों Google camera के साथ आप जो है काफी बढ़िया photo click कर सकतो photo group पर जो details बगड़ा है काफी बढ़िया देखनों को मिलेगा इपन photo में zoom करने के बाद भी जो quality है काफी बढ़िया है दुनों Google camera के साथ जो है social media ready photo click कर सकतो बाकी यह पर जो details बगड़ा है HDR processing है white balance काफी हद तक जो है accurate देखनों को मिलता है natural looking photo click कर सकतो यह बन जो overall quality है जो details काफी सही है यह पर light balance भी काफी बढ़िया देखनों को मिलता है and HDR mode भी बड़ी तरह से काम कर जाएगा auto white balance mode का जो option से काम कर जाएगा काफी अद तक जो bright image देखनों को मिलता है even 2X के साथ भी quality है काफी बड़ी है दोनों Google camera के साथ plus यह पर like mode भी काम कर जाएगा and social media ready photo click कर सकतो दोनों Gcam के साथ यह पर custom watermark का जो option से देखनों को मिलेगा दोनों Gcam के साथ ही अब लेवेल है even यह पर हमने Gcam AGC 8.5 के साथ custom watermark का जो option से ट्राइगा था यह पर काम कर रहा है and overall quality जो ही काफी बड़िया देखनों को मिलता है तो दोनों जो Gcam है अगर आप चाहो तो एक ही device को पर install कर सकतो without any problem यह पर काम कर जाएगा फिलाल यह पर बात कर लेते है यह पर user interface के बारे में तो दोनों Gcam के साथ जो है यह आपर multiple lens का जो option से देखनों को मिलेगा ultrawide lens का option है यह से आप मैक्रो lens के साथ भी फोट क्लिक कर सकतो and यह पर color mix CY का जो option से देखनों को मिल जाएगा Gcam Agis 8.5 के साथ यह पर saturation luminous को adjust काने का option है Leica mode, autrawide, valence, custom, watermark upskilling photo का जो option है देखनों को मिलेगा HDR mode, night side mode का option है यह पर वीडियो recording के साथ यह से भी options देखनों को मिलेगा यह पर panorama, photos per mode का जो options से यह पर देखनों को मिल जाएगा यह पर portrait mode का जो options से यह पर available है यह पर face retouching HDR mode का जो options से देखनों को मिलेगा SDCAM 8.5 के साथ Plus यह पर motion photos का option है यह पर night side mode का जो options से यह पर देखनों को मिल जाएगा Astro photography, manual focus का option है तो आप जो है definitely आपके device को पर दुनों Google camera को try करके देखो, thank you very much for watching this video